नमस्कार, आप देख रहे हैं जनभावना टाइम्स, आपके साथ मैं हूं अंकिता। साइक्लोन नाम सुनकर ही डर लगता है। कई बार हवाओं का रुख बदलने से साइक्लोन अपना रास्ता बदल लेता है और खतरा टल जाता है। नुकसान कम होता है, लेकिन ऐसा बहुत कम ही देखने को मिलता है। मैंडूस तूफान दक्षिण के राज्यों में कहर बनकर टूटा है। तमिलनाडु में तबाही मचाने के बाद Cyclone Mandous अब दक्षिण Andhra Pradesh की तरफ बढ़ गया है, लेकिन तमिलनाडु से जाते-जाते मैंडूस ने भारी तबाही मचाई है। कई जिलों में तेज आंधी की वजह से सैकड़ों पेड़ जड़ से उखड़ गए हैं। चेन्नई के टी नगर इलाके में दीवार गिरने से 3 गाड़ियां बुरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई हैं। भारी बारिश से कई जिलों में सड़कें तालाब में तब्दील हो गई हैं। कुछ हिस्सों में अभी भी बारिश हो रही है। हालांकि शुक्रवार देर रात साइक्लोन मामल्लापुरम तट से टकराने के बाद कमजोर पड़ गया है। मौसम विभाग की चेतावनी को देखते हुए तमिलनाडु के 13 जिलों में रविवार तक Red alert जारी किया गया है। शनिवार को हवा की रफ्तार 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे रही। ग्रेटर चेन्नई कॉरपोरेशन ने Cyclone Mandous के कमजोर पड़ने तक लोगों को घर से बाहर ना निकलने की अपील की है। लोगों से पेड़ों के आसपास अपनी गाड़ियां पार्क नहीं करने को कहा है। सभी पार्क और प्लेग्राउंड बंद करने के आदेश दिए गए हैं। चेन्नई और Puducherry के बीच 1891 से 2021 तक यानी कि 130 सालों में 12 चक्रवात आ चुके हैं। ये 13वां साइक्लोन है। तमिलनाडु के साथ मैंडूस के असर से Andhra Pradesh में भी तेज बारिश जारी है। शुक्रवार को प्रसिद्ध तीर्थ स्थान तिरुमाला तिरुपति में बारिश की वजह से अफरा तफरी मच गई। यहाँ बड़ी संख्या में श्रद्धालु भगवान बालाजी के दर्शन करने पहुंचते हैं। तूफान के असर से 48 से 56 घंटे तक बारिश जारी रहने की संभावना है। इस दौरान तेज हवाओं से पेड़ों और मकानों को नुकसान भी पहुंच सकता है। प्रशासन ने गुरुवार से लेकर रविवार तक के लिए अलर्ट जारी किया है। इस दौरान लोगों को समुद्र तट से दूर रहने को कहा गया है। साथ ही प्रशासन की ओर से अपील और सलाह के अनुसार काम करने के लिए कहा गया है। आपको बता दें कि चक्रवाती तूफान मंडोस का नाम संयुक्त अरब अमीरात ने दिया है। अरबी भाषा में इसका अर्थ खजाना होता है। इस साल मानसून के बाद बंगाल की खाड़ी में ये दूसरा तूफान है। इस खबर पर आपकी क्या राय है जरूर बताइए। देश और दुनिया की तमाम खबरों को विस्तार से जानने के लिए जुड़े रहिए जनभावना टाइम्स के साथ। नमस्कार।